Hello everyone and welcome again in Economics Online Class YouTube channel. आज की क्लास में हम कक्षा बारह अर्थशास्त्र के फाइनल एग्जाम सेशन 2022-23 के सेट ए के सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो है वो शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का अध्ययन होता है व्यष्टि अर्थशास्त्र में, समष्टि अर्थशास्त्र में, लोक अर्थशास्त्र में या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी समष्टि अर्थशास्त्र। International trade is studied in macro economics. Question number two, एक सीधी रेखा मांग वक्र पर मांग की इकाई की लोच होगी मध्य बिंदु पर या मध्य बिंदु से ऊपर या मध्य बिंदु से नीचे या ऑप्शन डी मांग वक्र के प्रत्येक बिंदु पर। तो इस सवाल को पहले मैं थोड़ा समझा देता हूं आपको। तो इसे एक ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। हमें पता है कि जो सीधी रेखा का जो मांग वक्र है वो इस प्रकार से होता है। तो इस पर ये पूछ रहा है कि मांग की इकाई की लोच कहाँ पर होगी। तो हमें इसका सूत्र पता है E equals to L U, यानी ई एल यू यानी लोअर पार्ट अपॉन में अपर पार्ट। तो इकाई के बराबर होने का मतलब है कि इन दोनों की वैल्यू सेम आए। तो इस मांग वक्र के बिल्कुल मध्य बिंदु पर है वो इकाई की लोच है, वो मांग की लोच है वो इकाई के बराबर होगी। तो इस, तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए मध्य बिंदु पर। The unit elasticity of demand on a straight line demand curve will be option A at mid point. Question number three काफी इजी है। विश्व महामंदी का वर्ष है option C 1930। Year of world great depression is 1930। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, औसत उपभोग प्रवृत्ति है वो किसके बराबर होगी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए सी अपॉन में वाई। सी फॉर कंजप्शन यानी कि उपभोग बटे में वाई यानी कि आय। Average consumption propensity equals to option A C upon में वाई। जो ये delta C upon delta Y है ये हमारा दिखाता है marginal propensity to consumption. Question number five, निम्नलिखित में से कौन सी पूंजीगत प्राप्ति है? कर राजस्व है वो रेवेन्यू रिसिप्ट्स है, सरकारी निवेश से आय ये भी रेवेन्यू रिसिप्ट्स है, फीस व जुर्माने की राशि ये भी रेवेन्यू प्रकृति का प्राप्ति है। Option D is the correct answer. उधार जो बोरोइंग होती है वो हमारी कैपिटल नेचर की होती है। Which of the following is a capital receipts? तो option D borrowing. Move to our next question.
क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसके बारे में हम बार बार बता रहे थे, पेपर में इंपॉर्टेंट और ये आ भी गया। प्राथमिक घाटा इक्वल्स टू ऑप्शन ए राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज का भुगतान। Primary deficit equals to option A fiscal deficit minus interest payment. Next are true false question. Part seven, सीमित साधनों को धन कहा जाता है। Limited resources are called wealth, it's true. Part eight, सीमांत आगम marginal revenue equals to delta T R divided by delta Q, that is also true, ये भी हमारा ट्रू है। नाइन्थ क्वेश्चन, समविच्छेद बिंदु पर लाभ हानि शून्य होते हैं। Profit and losses are zero at break even point. BE पर बीईपी का मतलब ही यही होता है जहां हमारे लाभ और हानि जीरो हो, और या इसको दूसरे शब्दों में बोले फर्म को न लाभ होता है न हानि होती है, तो इट्स आल्सो ट्रू। टेन है कुल लाभ, ग्रॉस प्रॉफिट इक्वल्स टू कुल आय माइनस कुल लागत, that's also true. Question number eleven, Bharat में नोट जारी करने के लिए आनुपातिक कोष प्रणाली अपनाई जाती है, ये हमारा फॉल्स है। भारत में आनुपातिक कोष प्रणाली नहीं बल्कि न्यूनतम आरक्षित आरक्षित प्रणाली अपनाई जाती है, यानी कि मिनिमम रिजर्व सिस्टम है वो भारत में अडॉप्ट किया जाता है। Next is fill in the blanks. वेतन एक प्रवाह चर है, यानी pay is a flow statement, या इसे प्रवाह हिंदी में प्रवाह चर, क्योंकि वेतन हम महीने के एक तारीख से लेके महीने की लास्ट तारीख तक होता है, तो इसमें पीरियड ऑफ टाइम है, इसलिए ये एक प्रवाह है। मांग की कीमत लोच का सूत्र, formula of price elasticity of demand, तो यहाँ पर हम दोनों आंसर लिख सकते हैं। जो हमारी ई डी यानी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है, ये है हमारा मांग में प्रतिशत परिवर्तन अपॉन में कीमत में प्रतिशत परिवर्तन, और इसका दूसरा फार्मूला भी हम लिख सकते हैं E D equals to minus का निशान पी अपॉन में क्यू इंटू में डेल्टा क्यू अपॉन में डेल्टा पी। तो इनमें से दोनों में से जो भी आंसर हमने लिखा है वो सही है। पार्ट फोर्टीन इजी है, मुद्रा बराबर करेंसी जमा में डैश जमा, money equals to currency plus में डिमांड डिपॉजिट, या हिंदी में कहें तो हम इसे मांग जमा भी बोल सकते हैं। फिफ्टीन, कुल लागत टोटल कॉस्ट इक्वल टू कुल बंधी लागत जमा डैश, तो इसका सही जवाब है कुल परिवर्तनशील लागत।
जिसे इंग्लिश में बोलते हैं TVC, टोटल वेरिएबल कॉस्ट, यानी total cost equals to TFC plus TVC. विनिमय दर की समझनीय सीमा प्रणाली को डैश प्रणाली के नाम से भी जाना जाता है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Adjustable peg system of exchange rate is also known as Bretton Wood. इसे ब्रेटन वुड प्रणाली के नाम से भी जाना जाता है। बाकी इसका एक नाम हम और भी लिख सकते हैं जो कि है स्वर्णमान प्रणाली। ये थोड़ा टिपिकल सा नाम है, स्वर्णमान प्रणाली। और एक और नाम है इसे, इसी सिस्टम का जिसे हम बोलते हैं टकसाली समता मूल्य प्रणाली। तो ये हमारे एमसीक्यू हो गए। अब हम सोल्व करते हैं दो दो नंबर वाले। उत्पादन संभावना वक्र क्या है? उत्पादन संभावना वक्र वह वक्र है जो दो वस्तुओं के उन सभी संयोगों को दर्शाता है जिन्हें अर्थव्यवस्था में दी गई सा-, उपलब्ध साधनों और तकनीक के माध्यम से जिनका उत्पादन करना संभव होता। तो इसमें हम ये हमारा पीपीसी कर्व होता है। एक तरफ हम एक वस्तु लेते हैं जैसे कि गेहूं और दूसरा होता है हमारा कपड़ा। तो इस तरीके से हमारा पीपीसी। स्थानापन्न वस्तुएं क्या होती है? Very very easy question and ये क्वेश्चन एक्सपेक्टेड भी था। ये दोनों वस्तुओं में से एक वस्तु का प्रकार हो पेपर में आता ही रहता है। स्थानापन्न नाम से स्पष्ट है, स्थानापन्न यानी वे वस्तु जिन्हें एक के स्थान पर दूसरी वस्तु को आसानी से प्रयोग किया जा सकता है वो स्थानापन्न वस्तुएं कहलाती हैं। उदाहरण के लिए जैसे कोक और पेप्सी, कोलगेट और पेप्सोडेंट, दूध और चाय और कॉफी। तो ये है हमारे स्थानापन्न वस्तु और उनके उदाहरण। क्वेश्चन नंबर फोर, फर्म के संतुलन की दो शर्तें बताइए। फर्म के संतुलन की दो शर्तें होती। पहली शर्त होती है MC equals to MR, कि जो मार्जिनल कॉस्ट है वो मार्जिनल रेवेन्यू के बराबर हो। इसे आवश्यक शर्त या फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन बोला जाता है। दूसरी है हमारी MC कर्व है वो एमआर को नीचे से काटे, इसे पर्याप्त शर्त या सेकंड ऑर्डर कंडीशन बोला जाता है। तो ये हमारे फर्म के संतुलन की दो शर्तें होती हैं। मूल्य ह्रास क्या है? What is depreciation? तो इसका सही जवाब होगा कि जो स्थिर संपत्ति होती है जैसे प्लांट एंड मशीनरी है, तो उनके सामान्य प्रयोग से जो उनकी सामान्य टूट फूट होती है या उनके पुराने हो जाने से।
या फिर प्रत्याशित अप्रचलन, प्रत्याशित अप्रचलन। और एक कारण और है आकस्मिक हानि की सामान्य दर। इन सब के कारण उसके मूल्य में जो कमी आती है, इस घटे हुए मूल्य, जो मूल्य में कमी आई है, इसे ही मूल्य ह्रास या डेप्रिसिएशन कहा जाता है। आकस्मिक हानि की सामान्य दर। तो ये हमारे चार कारण होते हैं डेप्रिसिएशन के। व्यापारिक बैंकों के दो मुख्य कार्य बताइए। व्यापारिक बैंकों के दो ही मुख्य कार्य होते हैं। पहला होता है हमारा जमा स्वीकार करना। तो ये जो जमा है उसके लिए जो बैंक है फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट्स खोलते हैं, सेविंग बैंक अकाउंट खोलते हैं, इसके अलावा करंट अकाउंट भी खोलते हैं, होम सेफ अकाउंट होते हैं। तो इस तरीके से इन तरह तरह के खाते खोलकर बैंक जमा स्वीकार करता है। और दूसरा मुख्य कार्य है ऋण देना। तो ऋण देने का काम भी बैंक कुछ खाते खोलकर करता है। इनमें प्रमुख है नगद साख या ओवरड्राफ्ट, मांग ऋण। तो इस तरीके से बैंक, व्यापारिक बैंक ये दो कार्य करते हैं। बंद अर्थव्यवस्था से क्या अभिप्राय है? बंद अर्थव्यवस्था से हमारा अभिप्राय उस अर्थव्यवस्था से है जिसका शेष विश्व, रेस्ट ऑफ वर्ल्ड से कोई व्यापारिक संबंध नहीं होता, यानी कि वो न तो एक्सपोर्ट यानी निर्यात करती है और न ही इंपोर्ट करती है यानी कि आयात करती है। तो इस अर्थव्यवस्था में केवल तीन क्षेत्र होते हैं, एक होता है हमारा हाउस होल्ड, एक होता है हमारा प्रोड्यूसर और तीसरा सेक्टर होता है हमारा गवर्नमेंट। तो ये तीन ही सेक्टर होते हैं। इसकी में एक सवाल और मैं जोड़ देता हूँ, अगर ये पेपर में आ जाता है खुली अर्थव्यवस्था से क्या अभिप्राय है, तो खुली अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था होती है जिसमें चार क्षेत्र होते हैं, हाउस होल्ड, प्रोड्यूसर, गवर्नमेंट और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड यानी कि शेष विश्व। क्वेश्चन नंबर एट अच्छा सवाल है, अल्प रोजगार संतुलन क्या है? What is under employment equilibrium? नाम से स्पष्ट है कि जो इक्विलिब्रियम बिंदु है वो पूर्ण रोजगार के स्तर से पहले ही आ जाए, यानी उससे अंडर जो हमारा एम्प्लॉयमेंट का जो लेवल है डिजायर्ड लेवल से कम रह जाए और हमारी जो इकोनॉमी है वो बैलेंस आ जाए। अर्थशास्त्र की भाषा में कहें, अल्प रोजगार संतुलन वह स्थिति है जिसमें अर्थव्यवस्था में समग्र मांग, समग्र मांग यानी कि जो एडी है पूर्ण रोजगार के लिए आवश्यक जो एडी है उससे कम रह जाए, यानी कि हमें अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार के लिए जितना समग्र मांग चाहिए उससे कम रह जाए और अर्थव्यवस्था संतुलन की अवस्था में पहुंच जाए तो वो कहलाएगा हमारा अल्प रोजगार संतुलन। इसे हम ग्राफ से भी स्पष्ट कर सकते हैं।
ये हमारा ए एस कर्व जो कि 45 डिग्री का कोण बनाता है, ये इसको हम मान लेते हैं ए डी एफ, यानी कि फुल एम्प्लॉयमेंट के लिए हमें इतना ए डी चाहिए, परंतु वास्तव में जो ए डी है वो हमारी ए डी वन रह जाती। तो ये संतुलन बिंदु यहाँ आ गया, तो ये जो गैप है ये ये हमारा कहलाएगा अल्प रोजगार संतुलन, और इस गैप को बोला जाता है न्यून मांग अंतराल। आगे बढ़ते हैं, अब हम करेंगे चार चार नंबर वाले। मांग की कीमत लोच मापने की कुल व्यय विधि को समझाइए। मांग की कीमत लोच की कुल व्यय विधि का जो प्रतिपादन है वो डॉक्टर मार्शल ने किया था। इस विधि में मांग की कीमत लोच मापने के लिए उस पर किए जाने वाले व्यय को मापा जाता है। यदि कीमत बढ़ने से उस पर किए जाने वाले कुल व्यय में कोई अंतर न हो, या कीमत के बढ़ने या घटने से उस पर किए जाने वाले कुल व्यय में कोई अंतर नहीं हो, तो मांग की लोच होती है इकाई के बराबर। सेकंड सिचुएशन होती है इसमें कि जब कीमत के बढ़ने से उस पर किए जाने वाला कुल व्यय या जिसे टोटल एक्सपेंडिचर है वो बढ़ जाए और कीमत के घटने से उस पर किए जाने वाला कुल व्यय घट जाए, तो इस स्थिति में जो मांग की लोच है वो होती है इकाई से कम। तीसरी इसमें स्थिति होती है जब कीमत के बढ़ने से उस पर किए जाने वाला कुल व्यय घट जाए और कीमत के घटने से उस पर किया जाने वाला कुल व्यय बढ़ जाए, तो ये होती है हमारी इलास्टिसिटी ग्रेटर देन वन, यानी कि इकाई से अधिक। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, मांग की कीमत लोच मापने की कुल व्यय विधि। क्वेश्चन नंबर टेन, पैमाने के बढ़ते प्रतिफल के लागू होने के क्या कारण हैं? पैमाने के बढ़ते प्रतिफल, क्वेश्चन को ध्यान से थोड़ा सा देखेंगे, ये पैमाने के प्रतिफल पूछ रहा है तो इसका मतलब है ये हमारे दीर्घकाल में लागू होते हैं। तो दीर्घकाल में पैमाने के बढ़ते प्रतिफल लागू होने के हमारे दो कारण होते हैं। एक होता है हमारा आंतरिक आंतरिक किफायतें और दूसरा होता है हमारा बाहरी किफायतें या बचतें। तो आंतरिक किफायतें वे किफायतें होती हैं जो उसी फर्म को मिलती हैं जो कि अपने उत्पादन का पैमाना बढ़ाती हैं, और बाहरी किफ़ायतें सभी फर्मों को प्राप्त होती हैं चाहे वो अपना उत्पादन का पैमाना बढ़ाए या न न बढ़ाए। तो ये दो हमारे पैमाने के बढ़ते प्रतिफल के नियम के लागू होने के कारण है। अर्थशास्त्र में हम मुख्यतः आंतरिक किफ़ायतों के को ही महत्व देते हैं। तो प्रमुख आंतरिक किफ़ायतें कौन कौन सी होती हैं? तो ये कई तरह की किफ़ायतें होते हैं, जैसे तकनीक की किफ़ायतें, भाई एक बड़ी फर्म है वो नई तकनीक अपना सकती है। दूसरा है प्रबंधकीय किफ़ायतें, यानी वो प्रॉपर मैनेजर वगैरह नियुक्त कर सकती। तीसरा क्रय विक्रय संबंधी किफ़ायतें, भाई बड़ी फर्म है वो बड़ी बड़ी डील कर सकती है। और लास्ट में है जोखिम संबंधी किफ़ायतें कि जो एक बड़ी फर्म की जो जोखिम उठाने की क्षमता है वो ज़्यादा होती है, क्योंकि बड़ी फर्म पैमाने का बढ़ता प्रतिफल है तो फर्म का आकार भी बढ़ जाएगा। आगे है पूर्ति के स्थिर रहने पर मांग में होने वाली कमी या वृद्धि का संतुलन कीमत पर प्रभाव को सचित्र समझाइए, यानी चित्रों की सहायता से समझाना है। तो हमने दो सिचुएशन बनेंगी कि भी पूर्ति के स्थिर रहने पर, पूर्ति के स्थिर रहने पर मांग में मांग में कमी का प्रभाव और पूर्ति के स्थिर रहने पर मांग में वृद्धि का प्रभाव। तो इसको रेखा चित्र से समझाएंगे हम। पूर्ति को हमने स्थिर रखना है तो यानी हमारा S S curve O X के समानांतर होगा। ये बेलोचदार पूर्ति को दर्शाता है। ये हमारा आरंभिक मांग वक्र है डी डी, संतुलन बिंदु ई, तो संतुलन कीमत है वो ओ पी हो जाएगी। हमने क्या दिखाना, मांग में कमी, तो जो नया मांग वक्र है उसको हमने दिखा दिया डी वन डी वन। ये यहाँ पर ई टू बिंदु पर काट रहा है तो कीमत घटकर ओ पी वन हो जाएगी। दूसरी तरफ पूर्ति के स्थिर रहने पर, ये हमने पूर्ति को स्थिर कर दिया, ये हमारी आरंभिक मांग वक्र, संतुलन बिंदु ई, तो और संतुलन कीमत ओ पी। कीमत को आ, मांग को बढ़ाना है तो नया मांग वक्र है हम डी वन डी वन दिखाएंगे। ये हमारा संतुलन बिंदु ई वन, ये यहाँ पर P बिंदु पर पी वन बिंदु पर काट रहा है तो संतुलन कीमत है वो बढ़ जाएगी। अब यानी हम इसकी थोड़ी सी व्याख्या भी कर सकते हैं कि पूर्ति के स्थिर रहने पर यदि मांग में कमी हो जाए तो संतुलन कीमत है वो कम हो जाएगी, और पूर्ति के स्थिर रहने पर यदि मांग में वृद्धि हो जाए तो संतुलन कीमत है वो बढ़ जाएगी। इस प्रकार से हम इसकी व्याख्या कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह आसान है। अल्पाधिकार बाजार की चार विशेषताओं को के बारे में वर्णन कीजिए। Explain any four characteristics of oligopoly. तो पहली इसकी विशेषता है कुछ ही फर्में। पहली इसकी विशेषता है कुछ ही फर्में। अल्पाधिकार बाजार में कुछ यानी कि चार पांच ही फर्में होती हैं। दूसरा होता है इसमें कि विक्रय लागत, इस बाजार में विक्रय लागत बहुत ज़्यादा होती है। तीसरा है नई फर्मों के प्रवेश पर प्रतिबंध, नई फर्में आसानी से प्रवेश नहीं कर सकती क्योंकि इस बाजार में प्रवेश के लिए बहुत ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता होती है। चौथा, इनकी फर्मों की अंतर्निर्भरता बहुत ज़्यादा होती है, फर्में कीमत वगैरह निर्धारण करने में अन्य फर्मों पर बहुत ज़्यादा निर्भर रहती हैं। और सबसे महत्वपूर्ण विशेषता होती है कि मांग वक्र का निर्धारण है वो कठिन होता है, मांग वक्र का निर्धारण कठिन होता है। तो ये चार चार नंबर, चार चार नंबर वाले तो हमने इनमें इतना ही लिखना काफ़ी रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह न्यूमेरिक है, निजी क्षेत्र को निजी क्षेत्र को निवल घरेलू उत्पाद से प्राप्त कारक आय का ज्ञात कीजिए। तो प्रचालन अधिशेष सरकारी प्रशासनिक विभागों के उद्यमों से स्वामित्व एवं संपत्ति से प्राप्त होने वाली आय, कर्मचारियों का पारिश्रमिक, स्वनियोजित की मिश्रित आय और गैर विभागीय उद्यमों की बचत। यदि हम इन संख्याओं को, इन नामों को ध्यान से देखें तो ये हमारा आय विधि का सूत्र है। ये हमारे आय विधि के जो फार्मूले हैं वो दे, दे रखे हैं। इस विधि से हमारी तो निकलती है नेशनल इनकम, परंतु हमने क्या निकालनी है निजी निजी क्षेत्र को। तो हम सारी कैलकुलेशन में से जो सरकारी आय है वो घटा देंगे तो हमें निजी क्षेत्र की आय है वो प्राप्त हो जाएगी। तो फार्मूला होता है हमारा सी ओ ई यानी कंपनसेशन टू एम्प्लॉई। फार्मूले के हिसाब से चलेंगे, कर्मचारियों का पारिश्रमिक जमा में ऑपरेटिंग सरप्लस प्रचालन अधिशेष plus mixed income, mixed income ये रही। तो इससे तो हमारी नेशनल इनकम निकलेगी। हमने नेशनल इनकम में से गवर्नमेंट वाला पार्ट निकाल देंगे तो माइनस कर देंगे इसमें से हम सरकारी प्रशासनिक विभागों की गवर्नमेंट डिपार्टमेंट इनकम और गैर विभागीय उद्यमों की बचत माइनस कर देंगे हमारी नॉन डिपार्टमेंटल इंटरप्राइजेस सेविंग। तो सी ओ ई हमारी सौ है, ऑपरेटिंग सरप्लस या प्रचालन अधिशेष हमारा तीस है, मिक्स्ड इनकम है वो हमारी मिक्स्ड इनकम है वो हमारी है वन एटी। तो इन सब का टोटल हो गया हमारा तीन सौ दस। इसमें से हम माइनस करेंगे सरकारी प्रशासनिक विभागों की पाँच और गैर विभागीय उद्यमों की बचत पाँच, यानी कि माइनस में दस, तो सही जवाब हो जाएगा हमारा तीन सौ करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राजकोषीय नीति के उपाय बताइए। राजकोषीय नीति के जो उपाय हैं हम उनको दो भागों में बांट सकते हैं। एक है हमारा एक है हमारा सार्वजनिक व्यय।
सार्वजनिक व्यय। और दूसरा उपाय होता है हमारा सरकारी व्यय की वित्तीय व्यवस्था। व्यवस्था तो सार्वजनिक व्यय में हम शामिल करते हैं सार्वजनिक निर्माण, सार्वजनिक कल्याण, सुरक्षा पर किया गया व्यय और अनुदान। सरकारी व्यय की वित्तीय व्यवस्था में हम शामिल करते हैं कर, सार्वजनिक ऋण और घाटे की वित्त व्यवस्था, जिसका दूसरा नाम है नए नोट छापना। भुगतान शेष के असंतुलित होने के कारण बताइए। भुगतान शेष के जो असंतुलन के तीन मुख्य कारण होते हैं, एक होता है हमारा आर्थिक तत्व, आर्थिक तत्व या आर्थिक कारण। दूसरे होते हैं हमारे राजनीतिक कारण या राजनीतिक तत्व। तीसरे होते हैं हमारे सामाजिक कारण। तो आर्थिक कारकों में हम शामिल करते हैं सरकार पर, सरकार द्वारा यदि विकास पर अत्यधिक खर्च किया जाए तो जो भुगतान शेष है वो असंतुलित हो जाएगा, या जो व्यापार चक्कर, तेजी मंदी के जो व्यापार चक्कर है तो मंदी के दिनों में जो भुगतान शेष है वो असंतुलित हो जाएगा, और मुद्रा स्फीति की वजह से भी ये चीज़ें हो सकती हैं। इसके अलावा आयात प्रतिस्थापन द्वारा विकास, ये हमारे मुख्यतः आर्थिक कारण होते हैं। राजनीतिक कारणों में हम शामिल करते हैं, देश में यदि राजनीतिक अस्थिरता हो तो भुगतान शेष है वो संतुलन में नहीं रहेगा। इसके अलावा कई बार सरकार लोकप्रिय नीति अपनाती है, बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है ये लोकप्रिय नीति, यानी कि फ्री की नीति कि, कि हम सत्ता में आए तो ये फ्री कर देंगे, वो फ्री कर देंगे, तो इससे सरकारी बजट कह लो या भुगतान शेष कह लो उस पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसके लिए आजकल एक नया वर्ड चला हुआ है, मैं अपने विद्यार्थियों को बता दूं, इसे आजकल इसे फ्री बीज के नाम से जानते हैं। और सामाजिक कारणों में होते हैं रुचि एवं प्राथमिकताएं। देश के जो निवासी होते हैं उनकी रुचि और प्राथमिकता भी भुगतान शेष को प्रभावित करते हैं। और एक है विभिन्न देशों के प्रति पूर्वाग्रह, कई देशों को हम अच्छा मानते हैं, कई देशों को बुरा मानते हैं, उनके प्रोडक्ट को भी बुरा मानते हैं, तो इस वजह से भुगतान शेष असंतुलित हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 16, राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति में क्या अंतर है? ये हो गए हमारे रेवेन्यू रिसिप्ट्स, ये हो गए हमारे कैपिटल रिसिप्ट्स। पहला कारण है राजस्व प्राप्तियों में कोई भी देयता उत्पन्न नहीं होती, यानी कि नो लायबिलिटी, जबकि कैपिटल रिसिप्ट्स में देयता उत्पन्न होती है, यानी कि हमारी लायबिलिटी है वो प्लस होती है। दूसरा जो अंतर होता है, रेवेन्यू रिसिप्ट से जो हमारी एसेट्स होती हैं, जो परिसंपत्तियाँ होती हैं, उनमें कोई नेगेटिव नहीं होता, यानी उनमें कोई कमी नहीं होती, जबकि कैपिटल रिसिप्ट से जो हमारी संपत्तियां हैं, जो परिसंपत्तियां हैं, वो अवश्य ही कम होती हैं। तो ये हो गया हमारे राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्तियों में अंतर। अब यहाँ से हमारे शुरू होते हैं छः छः नंबर के सवाल। इन छः छः नंबर के सवालों को और देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, मांग में कमी और मांग में वृद्धि से क्या अभिप्राय है और मांग में वृद्धि के क्या कारण है? आसान सवाल है, मुझे नहीं लगता कि ये ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत है कि मांग में कमी क्या होती है। मांग में कमी क्या होती है कि कीमत के स्थिर रहने पर, कीमत के स्थिर रहने पर अन्य कार, कारकों की वजह से जब उसकी मांग घट जाए तो वो कहलाती है मांग में कमी, और कीमत के स्थिर रहने पर जब अन्य तत्वों में परिवर्तन के कारण उसकी मांग बढ़ जाए तो ये कहलाता मांग में वृद्धि। तो ये मांग में विस्तार और मांग में संकुचन से अलग कंसेप्ट है। मांग में वृद्धि के क्या कारण है? मांग में वृद्धि के कारण उपभोक्ता की रुचि बढ़ जाए, उपभोक्ता की जो वास्तविक आय है वो बढ़ जाए, काफ़ी कारण है। तो आसान क्वेश्चन है। आगे आगे देखते हैं। इसके अथवा में है बहुत ही आसान, केंद्रीय बैंक क्या है और इसके कार्यों का वर्णन करें। केंद्रीय बैंक वह बैंक है जो पूरे किसी भी देश के पूरे बैंकिंग प्रणाली को नियंत्रण में रखता है। यह सर्वोच्च बैंक होता है, अपेक्स बैंक के नाम से भी जाना जाता है इसे। और इसके कार्यों का वर्णन करिए, सबसे मुख्य कार्य है तो नोट जारी करना, साख का नियंत्रण, सरकार का बैंक, बैंकों का बैंक, अंतिम ऋणदाता, कई कार्य। बहुत ही आसान सवाल है। क्वेश्चन नंबर अठारह, एकाधिकार व एकाधिकारी प्रतियोगिता में अंतर बताइए। इसमें केवल एक विक्रेता होता है, इसमें कई विक्रेता। इस बाजार में जो विक्रय लागत है वो नहीं पाई जाती, इसमें विक्रय लागत है वो अवश्य पाई जाती है। इस बाजार में कीमत विभेद संभव होता है। कीमत विभेद यानी एक ही वस्तु की अलग-अलग उपभोक्ता से अलग-अलग कीमत वसूलना, जबकि इस बाजार में वस्तु विभेद होता है, यानी प्रत्येक उत्पादक की वस्तु दूसरे से रंग, क्वालिटी, वजन, खुशबू में भिन्न होती है। आसान सवाल है। इसके अथवा में है एकाधिकारी प्रतियोगिता बाजार क्या, इसकी विशेषता बताइए। तो इन्हीं में से ये हमारी विशेषता निकल जाएंगी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राष्ट्रीय आय को मापने की उत्पाद विधि का वर्णन कीजिए। ये आपको पहले ही हमने बता दिया कि हमारी तीन विधियों में से एक विधि है वो पेपर में आती ही आती है। तो उत्पाद विधि में क्या होता है, इसमें हम तीनों क्षेत्रों के द्वारा जो सकल मूल्य वृद्धि होती है उसको जोड़ देते हैं, यानी प्राथमिक क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र की सकल मूल्य वृद्धि जमा में द्वितीयक क्षेत्र की मूल्य वृद्धि जमा में तृतीयक क्षेत्र की सकल मूल्य वृद्धि। यहाँ से जो आएगा उसमें से हम घटा देंगे डेप्रिसिएशन, तो ये आ जाएगा हमारा net domestic product market price, यानी कि शुद्ध घरेलू उत्पाद बाजार मूल्य पर। अभी हमें निकालना है क्या, नेशनल इनकम, जबकि नेशनल इनकम वो होती है वो होती है हमारी N N P at factor price या फैक्टर कॉस्ट। तो इसमें से हम माइनस कर देंगे एन आई टी, ये हो जाएगा फैक्टर कॉस्ट पर, और इसमें जोड़ देंगे हम NFIA, net factor income from abroad. तो यहाँ से आ जाएगी हमारी राष्ट्रीय आय। और इसके अथवा में राष्ट्रीय आय के आकलन में शामिल न होने वाले मुख्य मुद्दों को वर्णन करें, यानी जिनको हम शामिल नहीं करते। सबसे पहले तो मध्यवर्ती वस्तुओं को शामिल नहीं करते, गैर कानूनी वस्तुओं को शामिल नहीं करते, तीसरे जो हस्तांतरण भुगतान होते हैं उनको शामिल नहीं करते, चौथा है जैसे पुरानी वस्तुओं के क्रय विक्रय से प्राप्त, पुरानी वस्तुओं के क्रय विक्रय से प्राप्त राशियों को शामिल नहीं करते। इसमें हम लिख सकते हैं शेयर बॉन्ड से जो प्राप्त है आय हो उनको शामिल नहीं करते। तो इस तरीके से ये सवाल भी हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा कक्षा बारह अर्थशास्त्र final exam set A session 2022-23 का सॉल्यूशन। आशा है आप सबको ये समझ में आया होगा। फिर भी यदि आपकी कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Economics Online Class से जुड़े रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।